तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं एक निया टॉपिक ओस्मो रागुलेशन इन प्लांट तो प्रिविएस लेक्शिज में हमने ओस्मो रागुलेशन के बारे में पढ़ा था कि वो क्या है तो बोडी के अंदर साल्ट और वाटर की कंसंट्रेशन को क्या करना मेंटेन करना है अब हमने देखना के प्लांट कैसे जो है एक बाडी के अंदर ऑस्मो रागुलेशन करते हैं तो और आको रहे हैं प्लांट जो है वेंप डिविएंट he यलップ्री फुन टीवियम्ट में तिवाइड़ है यहां पर वह रहता है तीं में ऐनवारमेंट एक ऐसी इन्वार्मेंट है जो बिल्कुल वाटर की availability है वहाँ पर वाटर की कमी नहीं उसके अंदर प्लांट रहता है और एक ऐसी condition है जिसके अंदर पानी moderate है यह नहीं environment vary करता है वह इन्वार्मेंट के अंदर dry और rainy season दोनों आते हैं तो इन दो season में रहने वाला भी प्लांट होता है तो जहां पर वाटर की availability क्या होती है moderate होती है तो वहाँ पर भी प्लांट को क्या करना पड़ता है अपनी बॉड़ी के अंदर osmo regulation करने पड़ती है salt और water की concentration को up and down करना होता है अपनी बॉड़ी की requirement के मताबिक और तीसरी condition क्या होती है कि ट्रस्टिकल कंडिशन होती है dry बहुत जदा ना dry condition होती है तो उन dry condition के अंदर कैसे plant क्या करता है अपने आपको survive करता है उसके लिए plant क्या है मुफ्तलिफ adaptation अख्तियार करता है यह यह मुफ्तलिफ ऐसी चीज़े अडॉप्ट करता है जिनके जरीए वो इन तमाम मुश्किलास से टैकल कर सके तो उन adaptation को हम पढ़ेंगे कि plant in environment में अपने आपको करता है तो बात करते हैं plants are distributed in different habits plant जो है वो different habits में divided है फर्स क्या है aquatic है और two moderate है और थर्ड क्या है dry इन तीन इन्वार्मेंट के specific नेम है तो इस हैब टर्म एज हैड्रोफाइट मीज़ोफाइट एंड जिरोफाइट यहां पर यह हैड्रो का वर्ट जो है हैड्रो का मतलब क्या है water है और फाइट्स आपको पता है कि किसे बोलते है प्लांट को बोलते है तो ऐसा प्लांट ज दूसरा मारे पारा मीजोफाइट मीजो का मतलब है कि मोड्रेट मोड्रेट का मतलब क्या है कि दर्म्याना ऐसा और फाइट का मतलब प्लांट है कि ऐसा रीजन जहां पर पानी की अवेलिबैलेटी क्या हो मोड्रेट हो ठीक है मोड्रेट पानी की वेलिबैलेटी कैसे होगी कि environment के अंदर अगर dry condition आया तो उसने क्या कर लिए पानी को store कर लिए और वेड कर रहा है रेनी season का जब rainy season आजएगा तो फिर क्या कर लेगा फिर पानी को जो अना store कर लेगा अपर dry condition में उसको utilize करेगा तो यह moderate है अच्छा एक है zero fight zero को मतलब यहां पर क्या है dry है ऐसी condition जहां पर plant क्या हो dry condition में रहता हो जिसे ट्रेस्टियल environment भी बोलते हैं तो ऐसी condition में प्लांट कैसे सर्वाइव करता है उसके लिए मुख्तरिफ adaptation तो उसकी तरह पढ़ते हैं कि कौन कौन सी adaptation ऐसी है जिससे प्लांट क्या करता है इन condition को सर्वाइव करता है अचा तो पहला कि हमारे पास हैड्रोफाइट है हैड्रोफाइट क्या प्लांट्स लाइव इन अबंडेंट वाटर तो प्लांट का रहता है वह उस रिजिन में रह रहा है जहां प्लांट प्लांट पानी के अंदर रह रहा है लेकिन अब उसको किस चीज से वाइड करना है पानी से वाइड करना है कि ज्यादा पानी उसके लिए क्या है हामफूल है ठीक है उससे क्या करना है अगर इस पोदे को लगतार क्या करना है अपनी बॉड़ी से वाटर को बाहें निकालना है अपनी बोडी से वाटर को क्या करना है बाई निकारना है क्योंकि वह ऐसी इंवार्मेंट में रह रहा है जहां पर वाटर की वैलिबिलेटी क्या है जाद है तो ऐसे कंडिशन को टैकल करने के लिए उसने क्या किया है उसने किया है कि लास सर्फिस एरिया लीव सर्फिस एरिय अगर लीव भड़ा होगा ते उसके उपर क्या होगा नमर और स्ट्वमैटा भी ज्यादा होगे जब नमर और स्ट्वमैटा ज्यादा होंगे लाज सर्फिस एरिया होगा तो पानी जो है लीव से EASILY क्या हो जाएगा बाहिर आता रहे जिससे इस plant को problem नहीं होगी ज्यादा पानी होने की वज़े से तो यह plant क्या करेगा जितना इसको पानी चाहिए उतना ही अपने अंदर रखेगा और extra को stomata के जरीए बाहर निकाल दाएगा ठीक है आच्छा जो है अब stomata जो है इस leaf की upper surface पे है अपर surface मतलब सबसे ऊपर वाली surface पे हैं और environment को ज़्यादा शो करें ठीक है यानि environment की तरफ stomata ने क्या कर लिए फेस कर लिए यूजिली जो stomata होते हैं वो leaf के नीचे होते हैं lower surface पे होते हैं लीव की बट यहां पर उनकी इन्होंने क्या adaptation डॉप की है कि जितने भी stomata हैं उनको अपनी lower surface पे लें और जिससे क्या हो रहा है water easily remove हो रहा है ताकि कोई परिशान नहीं हो अराम से ज्यादा water को body से बाई नि कम यह ज्यादा होती रहती है ठीक है तो वो जहां पर दो condition हमारे पास एक है sufficient supply sufficient supply अगर पानी की क्या है ज्याती है पानी उसको मिल रहा है तो वो क्या करेगा stomata को open कर देगा stomata को क्या कर देगा open कर देगा ताकि water क्या हो को लोस हो जाए अच्छा जब उसको condition मिलती है restricted मैंने आपको पहले बिता है कि in moderate region वाले plant होते हैं उनको क्या रहता है कभी कम या ज्यादा पानी का सामना करना पड़ता है तो फिर दो condition उसने बताई है दो adaptation तो sufficient supply में क्या होता है stomata को open कर देता है water को loss होने देता है जबके restrictive supply जब पानी की supply बहुत कम होती है तो क्या करता है stomata को close कर देता है water loss से बचने के लिए अगर water एक plant ऐसे condition में अगर प्लांट रहे रहा हो कि उसकी ड्राय कंडिशन हो अगर वाटर कोई नहीं बचाएगा तो फिर वो क्या करेगा photosynthesis कैसे करेगा कैसे अपनी जो है ना वह वर्क अच्छा फाव निगा खाएगा तो अब आपको को पता है कि हार जानदर के लिए marin के लिए प्लांट के लिए हैं जरूरी है अच्छा आप जीरो फाइट जीरो फाहइं-बार्मनें के इंदर क्लिए प्लांट रहते हैं तो ड्राय और ट्रास्टियल कंडिशन में cervrive करने के लिए इन प्लाण ने क्या वर्क किया है उसको पढ़ते हैं उसकी प्रड़ेशन के इस सबसे पहला आपका लीवाता है तो लीव क्या करता है उन्होंने अपने लीव को चोटा कर लिया समाल इन साइस कर लिया बिलकुँ छोटी सी है जिसतरा पतिया होती है चोटी-चोटी पतियां कर लिए ठीक कर लिए अच्छा इन पतियां को उन्होंने थोड़ा सा मोड भी लिए ऐसे कर लिए पतियां ताकि जो है न वह ठीक हो जाए और इनका सर्फेस एरिया क्या हो गया है रेडियूज हो गया है उन्होंने अपना पत्ते का जो सर्फेस एरिया उसका जो वाल वालीम के अच्छा यह प्रोपोशिजलेयम का मतलब किया सब्सक्राइव प्लांट की किसी लीव का से इर्या कम हो जाए तो रेट Cast किया काम हो जाता है कि तो सांट कि एक कि is ये छोचछिजन के इसके साथ क्या लिंक था कि ये अध्य किसी लिख कर सो के लिए अगर राई कण डिशन आ रही है तो ऊसको बचाना इपने पानी को तो प्रिवन को रेटॉइ करने के लिए अपने पते को चोटा कर लिया है सक्त कर लिये और वालीम को क्या कर दिये है है उसके पोर उसके लिए निकालने बहुत हो गये था लेकिन यहां पर अगर हम बात करेंे इसकी ड्रै कंडिशन में लीव की तो उसने सरफे सेरीह कम कर लिए तो ट्रांसपाइरेशन की रेट क्या हों गए कि इन्तहाई काम हो गयर मैं कि इन्हों की तुछ तो ऐसे करते है कि इन्होंने क्या करना होता है दो थार की तुर्धन वह ढ़ाटर होता है तो उस चीज़ से बचने के लिए न क्या है कि plant अपने leaf को shed कर दिये ना leaf होगे ना photosenses होगी तो photosenses के लिए उन्होंने अपने stem को बना लिए कि ये मेरा stem जो है अब वो उसकी leaf की जगा उसका stem work कर रहे कि उसकी photosenses के लिए अच्छा अच्छा cuticle leaf की surface के उपर ये leaf है leaf की surface के उपर एक layer होती है उस layer का नाम क्या है cuuticle है ये cuticle क्या करती ये cuticle थीक होती है waxy होटी है and leathery होती है waxy का मतलब ओमदार होती है थीक का मतलब थोड़ी जो एना गहरी होती है और leathery leathery इसलिए यांपर word use किया गया है क्योंकि इसका मतलब है कि यहां पर some sort of डाप लेडर नहीं है है इसका मतलब यह के जिसमे को यूस किया जाता था पानी को स्टोर करने के विए जिसको मश्कीजां भी कहते हैं तो यह एसी लैदर बनाता है उसके उपर कि जिससे पानी जो है वो लॉस नहीं हो पाता तो यह वर्क है अच्छा उसके बाद स्टोमेटा है तो इन्हों ने स्टोमेटा अपनी लीव की लोय सर्फिस पर क्या कर दिए उन्चा दिए ताकि यह इन्वार्मेंट से जितना दूर होंगे वो क्या होगा ट्रांस्पारेशन उतनी कम होगी अच्छा उसके बाद है बुक में आपकी एक्जेंपल दी गई है ड्राय कंडिशन में सर्वाइव करने वाले प्लांट की एक है केक्टाई तो केक्टाई क्या करता है ड्राय सीजन में जैसी उसको ड्राय सीजन मिलता है खुश्क सीजन मिलता है तो क्या कर देता है अपने ली तो अभ उसका क्या है फोटो सेंसाटिक जो ऑरंगन है वो क्या बन गया है स्टेम बन गया । लिंट को उसने शब कर दिया है क्योंकि लिव से ज्यादा ट्रांस्पाइरेशनन के चांसि है 21 बस्टेम के अच्छा तो ड्राइस सीजन में एक और ये काम करता है कि रेनी सीजन में जो वाटर इसने स्टोर किया होता है स्टैम के अंदर उसको यूटिलाइस करता है और ड्राइस के अंदर सर्वाइब करने की कोशिश करता है जैसी रेनी सीजन दबारा आता है फिर वो पानी को स्टोर कर लेता ह और फिर जैसे ड्राय कंडिशन आता है उसके इंदर यूटिलाइज करता है तो डे स्ट्रेंट यह था आज का लेक्चर आपको यह समझ आया होगा तो मिलते हैं नेक्स लेक्चर में आप तके लिए लाफिस